हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका study for life YouTube channel में। आज एक मॉडल आंसर करंट और साइंस एंड टेक से जुड़ा हुआ भारत की वैक्सीन कूटनीति। आप भूमिका बनाते हुए लिखेंगे कि पड़ोसी और प्रमुख साझेदार देशों को कोरोना वायरस वैक्सीन प्रदान करने का निर्णय लिया गया। भूटान और मालदीव को पहली खेप पहुँच चुकी है। वैक्सीन कूटनीति, यहाँ से अर्थ देखिएगा, वैश्विक वैक्सीन कूटनीति वैश्विक स्वास्थ्य कूटनीति का हिस्सा है, जिसमें एक राष्ट्र दूसरे देशों से संबंधों को मजबूत करने के लिए टीकों का विकास या वितरण का उपयोग करता है। इसमें जीवन रक्षक टीकों का और संबंधित विकास किया जाना भी शामिल है, जहां विभिन्न देशों के वैज्ञानिक संबंधित देशों के राजनयिक संबंधों को महत्व दिए बिना सहयोग के लिए एक साथ आते हैं। भारत के लिए ये किस प्रकार लाभप्रद हो सकता है? भारत के लिए लाभप्रद पड़ोसी देशों और संपूर्ण विश्व के साथ राजनयिक संबंधों को बढ़ावा देने का अवसर। ये क्या हो सकता है? पड़ोसी देशों के साथ तथा संपूर्ण विश्व के साथ राजनयिक संबंधों को बढ़ाने, बढ़ावा देने के लिए एक अवसर प्रदान कर सकती है वैक्सीन। इससे पूर्व भी भारत ने बड़ी संख्या में देशों को महामारी से निपटने के लिए दवाइयाँ, डायग्नोस्टिक किट, वेंटिलेटर, मास्क, दस्ताने तथा अन्य मेडिकल उपकरण भी प्रदान किए थे। कई पड़ोसी देशों के लिए क्षमता निर्माण एवं प्रशिक्षण कार्यशालाओं का भी आयोजन किया है, उन्हें सिखाने का भी कोशिश किया गया है। भारत की वैक्सीन कूटनीति की योजना, मालदीव, भूटान, बांग्लादेश और नेपाल में वैक्सीन की शिपमेंट पहुंचना शुरू हो गई, जबकि म्यांमार में और सेशल्स को जल्द ही वैक्सीन की शिपमेंट प्राप्त हो जाएगी। श्रीलंका, अफगानिस्तान और मॉरिशस के मामलों में भारत आवश्यक नियामक मंजूरी की पुष्टि का इंतजार कर रहा है। भारत की क्षेत्रीय वैक्सीन कूटनीति का एकमात्र अपवाद पाकिस्तान होगा, जिसने एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के उपयोग को मंजूरी दे दी है और भारत के साथ उसने कोई चर्चा भी नहीं की है और ना ही वैक्सीन को लेने का कोई प्रस्ताव किया है। भारत की वैक्सीन कूटनीति का महत्व, सामरिक महत्व। सामरिक महत्व में क्या हो जाएगा? दीर्घावधिक ख्याति अर्जित करना, बहुत दिनों तक के लिए ख्याति अर्जित होगी। कैसे? निकटवर्ती पड़ोसी देशों व हिंद महासागर के देशों में दीर्घकालिक ख्याति अर्जित करना। यह भारत की नेबरहुड फर्स्ट नीति के अनुरूप होगा। जो नेबरहुड फर्स्ट, फर्स्ट नीति चलाई जा रही है सरकार के द्वारा, पड़ोसी प्रथम की, उसके अनुरूप है ये। चीन की तुलना में रणनीतिक बढ़त मिलेगी। हाल ही में चीन ने नेपाल, अफगानिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और पाकिस्तान के साथ बहुपक्षीय वार्ता करते हुए उन्हें कोरोना वैक्सीन देने की पेशकश की थी।
पाकिस्तान के अतिरिक्त अन्य सभी देशों में भारत से जल्द वैक्सीन पहुँचने के कारण चीन की वैक्सीन और मास्क कूटनीति का मुकाबला करने में मिल सकती है, क्योंकि भारत से पहले पहुँच गई तो चीन से ये मुकाबला कर सकती है। पश्चिमी देशों की तुलना में लाभ। जहाँ एक ओर समृद्ध पश्चिमी देश, विशेष रूप से यूरोप के देश और अमेरिका अपनी विशिष्ट समस्याओं का सामना कर रहे हैं, वहीं विकासशील देशों और अल्प विकसित देशों की सहायता करने के लिए भारत की सराहना की जा रही है। आर्थिक लाभ क्या होगा? वैश्विक आपूर्ति केंद्र के रूप में भारत पड़ोसी देश दक्षिण कोरिया, कतर, बहरीन, सऊदी अरब, मोरक्को और दक्षिण अफ्रीका पड़ोसी देश तथा ये सारे देश को भारत आपूर्ति कर रहा है वैक्सीन की। भारत के फार्मा विनिर्माण क्षेत्र में बढ़ोतरी हो रही है। अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने में भी मददगार साबित होगी, क्योंकि पड़ोसी जो लेने में सक्षम नहीं है उन्हें फ्री में देकर और जो खरीदने में सक्षम है उन्हें बेचकर भी पैसा कमाया जा सकता है। वैक्सीन शीत युद्ध से बचाव। अमेरिका और चीन के बीच चल रहे शीत युद्ध में कोरोना वैक्सीन को एक राजनीतिक उपकरण के रूप में देखा जा सकता है। नैतिक अधिकार प्राप्त करने में सहायक। भारत द्वारा वैक्सीन वितरण कार्यक्रम ऐसे समय में संचालित किया जा रहा है जब विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के महानिदेशक ने विकसित देशों के दवा निर्माताओं के नैतिक भ्रष्टाचार की आलोचना की है। ऐसे में भारत को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अधिक से अधिक नैतिक अधिकार मिल सकते हैं। वैक्सीन राष्ट्रवाद में बाधा। वैक्सीन राष्ट्रवाद का आशय उस तंत्र से है जिसके माध्यम से एक देश पूर्व खरीद समझौतों का प्रयोग करते हुए अपने स्वयं के नागरिकों या निवासियों के लिए वैक्सीन की खुराक को सुरक्षित करता है और अन्य देशों को वैक्सीन देने से पूर्व अपने घरेलू बाजारों को प्राथमिकता देता है। परंतु भारत घरेलू के साथ साथ विदेशों को भी पहुँचा रहा है। वैक्सीन राष्ट्रवाद का मुख्य दोष यह है कि इसके कारण प्रायः कम संसाधन वाले देशों को नुकसान का सामना करना पड़ता है। जरूरतमंद देशों को वैक्सीन उपलब्ध कराकर भारत ने वैक्सीन राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद के तंत्र को बाधित किया है। वैश्विक सहयोग को सक्षम बनाना। भारत द्वारा वैक्सीन की आपूर्ति WHO समर्थित कोवैक्स सुविधा तंत्र के माध्यम से किए जा रहे वैश्विक सहयोग को सफल बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दे सकती है। आगे क्या राय हो सकती है? भारत को कोविड 19 वैक्सीन की घरेलू जरूरत और अपनी कूटनीति कूटनीतिक प्रतिबद्धताओं में संतुलन स्थापित करना होगा। ज्ञात हो कि 16 जनवरी 2021 को शुरू हुआ भारत का कोविड 19 टीकाकरण अभियान है। भारत के लिए बड़ी चुनौती यह होगी कि वह विश्व को वैक्सीन की आपूर्ति करने के साथ ही अपने उन नागरिकों के लिए भी वैक्सीन की उपलब्धता सुनिश्चित करे जो लागत वहन नहीं कर सकते।
ये था वैक्सीन कूटनीति, ये इंटरनेशनल रिलेशन में भी आ सकता है राज व्यवस्था से भी इस तरह का प्रश्न बन जाता है और अर्थव्यवस्था से भी। किसी में भी मान लो ये करंट से जुड़ा हुआ टॉपिक है तो इस इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। डायरेक्ट अगर प्रश्न नहीं आता है तो इन टॉपिक से जुड़े हुए प्रश्न आते हैं जिनमें आपको इनके बारे में बताना होता है। तो आशा है ये आपके लिए लाभकारी होगा और आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें और लोगों को भी शेयर करें। धन्यवाद।